ऐसा ही है, ऐसा ही है, वही कृमि शरीर ही में तो थी, पर शरीर की कृमि ने स्थान बदल लिया, पेट की कृमि पहुंच गई किसी कारण से दिमाग में या अन्य किसी अवयव में। एक छोटी सी वह दो इंद्रिय कृमि जीवन को, प्राणों को नष्ट करने के लिए पर्याप्त है, पर्याप्त है, पर्याप्त है। ऐसा ही जो धन दौलत रूपी परिग्रह है, वह परिग्रह को सीमित करते हुए श्रावकों को रखना चाहिए, स्वीकार है। गृहस्थी नहीं चलेगी, गृहस्थ के धर्म भी नहीं चलेंगे, पर मैं पुनः कह दूं, पुनः कह दूं, धन दौलत मात्र जेब में हो, सोहिल भाई दिमाग में नहीं हो। जिसके दिमाग में कीड़ा, ऐसा कहते भी ना, अब दिमाग में ही कीड़ा घुस गया उसके दिमाग में ही धन का कीड़ा जिसके घुस जाता है, वो जीवन में कभी कभी कुछ कार्य उत्कृष्ट कर ही नहीं सकता है। दिमाग में धन को, धन रूपी कीड़े को, परिग्रह रूपी कीड़े को घुसने मत दो, मत घुसने दो, मत घुसने दो। जितनी आवश्यकता है जेब में रखो। धनपति होने का निषेध नहीं है, धनपति होने का निषेध नहीं है, पर उस धनों के प्रति जो तुम्हारा ममत्व मूर्छा टपक रही है ना, बेहोशी सी छा रही है, उससे बचने का प्रयास प्रयोग करो। क्या करे महाराज जी, क्या करे महाराज जी, सोना दिखता है, क्यों माताओं? वह जैसे ही सोना दिखता है, जैसे ही सोना दिखता है, पता नहीं कैसे सम्मोहन हो जाता है और कैसे पागलों जैसा जीव दौड़ने भागने लगता है। जो चाहे हो जाए, चाहिए मतलब चाहिए। धातु ही थी, थी बस पीली चमक रही थी, सो अधिक सम्मोहन हो गया और उसे प्राप्त करने की भावना से कितना कितना सारा परिग्रह जोड़ जोड़ कर, जोड़ जोड़ कर मर रहे हैं। पाटनी कितनी किलो, कितनी किलो? आप सबके सामने थोड़ी कहेंगे महाराज जी, कह देंगे तो कोई कुछ गड़बड़ कर दे तो क्या किसका भरोसा। कहो नहीं कहो, कहो नहीं कहो, पर अपनी स्वयं की परिणति, अपने स्वयं के परिणामों को पहचान लो। साधु का काम नहीं है, हम तो बस बता रहा हूं कि तिर्यंच भी खोजते खोजते वहां पहुंचता है। तिर्यंच एकेंद्रीय जीव वनस्पति की जड़ें भी पानी मिले नहीं मिले धन की ओर बढ़ती है। जाके खोद के देख लेना अगर खोज सको तो। अगर कोई गड़ा गड़ा हुआ धन है, मटका भी है, तो सबसे पहले उनकी जड़ें उस पर बांध रखे रख देती है। अरे पुराणों की कथाओं को पढ़ो ना। धन दौलत के राग में दो भाई, हाँ सत्य घटनाएं, पौराणिक घटनाएं आगम में कथा कथानक प्राप्त होता है। दो भाई धन दौलत के पीछे लड़ पड़े, लड़ पड़े, लड़ पड़े, और मात्र परिग्रह के पीछे लड़ते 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 ऐसे लड़े, ऐसे लड़े, ऐसे लड़े कि दोनों वही के वही दोनों वही के वही, दोनों वही के वही मर गए। किसके पीछे? किसके पीछे लड़ाई हुई, किसके पीछे कलह हुआ? मात्र परिग्रह के चंद टुकड़ों के पीछे दोनों एक दूसरों के टुकड़े करके समाप्त हो गए। दोनों एक दूसरे के टुकड़े करके समाप्त हो गए। दोनों की मृत्यु हो गई, दोनों की मृत्यु हो गई। और पता चला दोनों अगली पर्याय में तिर्यंच बने, दोनों तिर्यंच बने, दोनों तिर्यंच बने। और एक दिन ऐसे ही वहां रहने वाले किसी व्यक्ति ने मुनिराज के पास पहुंचकर पूछा, क्योंकि उनको विश्वास था, उनको विश्वास था, उनको विश्वास था। आप लोगों को माता विश्वास हो नहीं हो, पर उस श्रावक को विश्वास था निर्ग्रंथ मुनिराज धरती के देवता पर। आज के जीवों को प्रोफेसर जी कहाँ विश्वास है? आज के जीवों को सामने गुरु भी हो तो भी गुरु की बात पर विश्वास नहीं है। वो दूसरों को पूछने जाता है पाटनी, क्या महाराज ने कहा, मेम साहब सही कहा क्या? बता रहा हूं मैं। उसको इतना काट विश्वास था, मुनिराज के पास पहुंचता है, मुनिराज जी ये रोज प्रतिदिन मैं दृश्य देखता हूं, ये कैसा स्थान है, क्या है, हमें समझ में नहीं आता। यहाँ एक ये नारियल का पेड़ लगा है और रोज एक हाथी आता है, तालाब से सूंड भर पानी भर के लाता है और इसी पेड़ पर डाल के चला जाता है। क्या बात है, ऐसी क्या, क्या स्थिति है। यही स्थान पर, यही स्थान पर ये पेड़ उगा है, कुछ दिन कुछ साल पहले नहीं था, अब यही पेड़ भी उग गया, इतना बड़ा हो रहा है और साथ साथ वो रोज एक हाथी आता है और पानी सूंड से लाकर डाल के चला जाता है। क्या रहस्य है, क्या रहस्य है, क्या रहस्य है? भगवान आप ही समझा सकते हैं, आप ही ज्ञानी हैं, आप ही नित्य ज्ञानी हैं, आप ज्ञान से समझकर बताइए। मुनिराज ने कहा विकल्प ना करो, वो हाथी, वह हाथी और नारियल का पेड़ दोनों भाई है। ये हाथी और नारियल का पेड़ दोनों भाई है, मतलब श्रावक पूछता है मतलब मैं समझा नहीं। ये धन के पीछे, धन के पीछे लड़ पड़े थे। जिस स्थान पर वह पेड़ खड़ा है ना नारियल का, जिस स्थान पर वह नारियल का पेड़ खड़ा है ना, तुम खोद के देख लेना, उसके नीचे बहुत बड़ा धन गड़ा है, उसके पीछे बहुत बड़ा धन गड़ा है। और उस धन के पीछे ही लड़ते लड़ते दोनों मर गए थे, धन के राग में मरे थे। एक इसलिए कि एकेंद्रीय बनकर वहीं पर पेड़ बन के खड़ा है और दूसरा भी उस भाई के राग में और वह धन के राग में रोज आता है हाथी बनकर और वही पानी छोड़ के चला जाता है। राम जी अगर ऐसा नहीं बनना है तो मूर्छा मत करो, राग मत करो, दिमाग में कीड़े को मत घुसने दो। जेब में रहने दो ना पैसे। किसने मना किया? कौन तुम्हारी जेब खाली कर रहा है? पर दिमाग तो खाली कर, दिमाग तो खाली कर। व्यक्ति जेब खाली करने के लिए तैयार है पर दिमाग खाली करने तैयार नहीं। बहुत गहराई से समझना पंडित जी, लोग जेब तो खाली कर लेते हैं, ये दे दिए 2 लाख, ये दे दिए 5 लाख, ये दे दिए 50 लाख, पर दिमाग में अभी भी कीड़ा काट रहा है, मैं 50 लाख का दान दे के आया हूं, मैं 2 लाख का करोड़ 2 करोड़ का दान दे के आया हूं। अभी तुमने दिमाग खाली नहीं किया, दिमाग में कीड़ा काट ही रहा है परिग्रह का। जेब तो खाली कर ली, जेब तो खाली कर ली, जेब मत खाली करो, मात्र जेब मत खाली करो, पहले दिमाग खाली करो, तब तुम्हारी जेब खाली करना, पर्स खाली करना माँ काम की है, अन्यथा नहीं है। कहीं ना कहीं ये कीड़ा काटता ही रहता है दिमाग में, मैंने इतने दिए, मैंने इतने दिए, मैंने इतने छोड़े, मैंने ये छोड़ा, मैंने छोड़ा। अरे छोड़ ही दिया है ना, अब क्यों कीड़ा काट रहा है, अब क्यों कीड़ा काट रहा है, अब क्यों कीड़ा काट रहा है? थोड़ा सा, थोड़ा सा, थोड़ा सा विचार करो। ये जो मूर्छित अवस्था है, बेहोश अवस्था है, इस मूर्छा को निकालना पड़ेगा, क्योंकि आचार्यों ने मूर्छा परिग्रह कहा है। आचार्यों ने मूर्छा परिग्रह कहा है, और मूर्छा दिमाग से ही फिर मन में और मन से फिर आत्मा में हमारे लिए परेशान करते हुए बेहोश करने के लिए निमित्त बन रही है। देखो ना गरीबों को पास उनकी, उनकी क्यों, क्यों इतनी व्यवस्था व्यवस्थित है। ठीक है भले ही खाने पीने के लिए नहीं हो, पर तुम्हारे जैसे, तुम्हारे जैसे अमीरों जैसे किसी प्रकार से वे दुखी नहीं हैं, क्योंकि उनको पता है मेरी औकात इतनी ही है, मुझे इतना ही कमाना है, मेरे इतना ही करना है। हमारे दिमाग में ऐसा कीड़ा काटता है, करोड़पति होने पर भी अरब के सपने दिखते हैं और अरबपति होने पर भी पता नहीं शैलेंद्र जी क्या क्या सपने दिखते हैं। सोचे विचार करें कि जेब मात्र खाली करने से काम नहीं होगा, हमें दिमाग को भी तो खाली करना होगा। दिमाग के कीड़े को परिग्रह रूपी मूर्छा, मूर्छा रूपी परिग्रह, उनको कम करना होगा, तो भी तो ही काम होगा। ये जितने जितने टीवी पर एडवर्टाइजमेंट चलते देखे कभी आप लोगों ने? टीवी पे जितने भी एडवर्टाइजमेंट चलते हैं, जितनी जितनी एडवर्टाइजमेंट जिस प्रोडक्ट की अधिक होती है, कुछ दिनों में घर में वही सामग्री आती है। नहीं आती माँ? चाहे टूथपेस्ट हो, चाहे अन्य कोई सामग्री हो। ये सम्मोहन की, बेहोश करने की प्रक्रिया चल रही है। आपको सम्मोहित किया जा रहा है, बार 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 वही वही दिखा के, वही वही टॉर्चर करके आपको बताया जाता है कि ये अच्छा है, ये अच्छा है, ये अच्छा है। ऐसी ही सम्मोहन की स्थिति हमारे भीतर हो रही है। वहाँ तो एडवर्टाइजमेंट में दो, चार, दस, बीस, पचास बार दिखाना पड़ता है, यहाँ तो मोह की ऐसी दशा है, हम तो एक ही बार देख के सम्मोहित हो जाते और उस सामग्री को, उस साधन को, उस वस्तु को, उस व्यक्ति को अपना बनाने का प्रयास करते हैं।
कब तक सम्मोहन, कब तक हिप्नोटाइज होते रहेंगे परवस्तु के द्वारा? ये मत कह देना हमारा तो उपादान निर्मल है, हम निमित्तों से प्रभावित नहीं होते। अगर निमित्तों से निर्मल जी प्रभावित नहीं होते होते ना तो पंचम काल में आए नहीं होते। पंचम काल में आए हैं, कपड़े पहनकर वहां बैठे, परिग्रह जोड़ जोड़ कर मरे जा रहे हैं। कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं निमित्तों से, कहीं ना कहीं निमित्तों से प्रभावित हो, निमित्तों में आकुलित हो, इसी कारण से मूर्छित हो। क्योंकि आचार्यों ने स्पष्ट लिखा है मूर्छा परिग्रहा। ये ममत्व भाव, ये मूर्छा भाव, ये सम्मोहन के परिणाम ही हमारे लिए परिग्रह रूपी दोष को देने वाले निमित्त है। अगर जीव ये निर्णय कर लेगा कि मेरा हेतु क्या है, मेरा उद्देश्य क्या है, मेरा कारण क्या है जीवन जीने का, ये धन इकट्ठा करने का, तो वह धन तुम्हारा जेब में रहेगा, अन्यथा हेतु का बोध नहीं है तो धन रूपी कीड़ा दिमाग में जाके काटेगा। स्वयं को तो काटेगा ही काटेगा, पर स्वयं के दिमाग को काट रहा है तो तुम जाके दूसरों के दिमाग को खाओगे, दूसरे के दिमाग को काटोगे, दूसरे की जेब को काटोगे। इसलिए ध्यान रखना, ध्यान रखना, ध्यान रखना, धन दौलत पर्स में, जेब में तो हो, पर दिमाग में ना हो। इतना ही, इतना ही जीवन में सूत्र याद कर लो। धन दौलत जेब में तो हो श्रावकों के लिए। बात श्रावकों की चल रही है, कोई महाव्रत की बात नहीं चल रही, इसलिए श्रावकों समझो, माँ समझो, धन दौलत दिमाग में नहीं, जेब में होनी चाहिए। आज जीवों के पास जितनी जेब में नहीं है, उससे कहीं अधिक दिमाग में है। नहीं है? बिल्कुल है, बिल्कुल है। लाख दो लाख भी कमाता है तो पांच लाख दिमाग में पहले से ही है कि पांच लाख मिलने चाहिए, पांच लाख आने चाहिए, इतने आने चाहिए, इतना प्रॉफिट होना चाहिए। काट लिया दिमाग को, काट लिया दिमाग को। हमने ही अपने परिग्रह रूपी मूर्छा रूपी कीड़े से अपने दिमाग को, अपने आप को काट लिया। कभी कभी एकांत में बैठकर इस बात को तो विचार करो कि कैसे बेहोश, कैसे मूर्छित हम हो रहे हैं मात्र धन दौलत के पीछे। मात्र धन दौलत के पीछे जितनी जितनी ये धन दौलत में आसक्ति चल रही है, उतनी मेरी आसक्ति, मेरी मूर्छा, मेरा सम्मोहन, इसे ही आचार्य भगवंतों ने परिग्रह कहा है। माँ क्या सीमा भी नहीं कर सकते परिग्रह की? दिन में कितनी दो सौ कपड़े बदलते हैं? बोलो ना, बदलते हैं ना? फिर सौ बदलते होंगे। अरे कभी ना कभी तो साल में तो एक आध बार सौ बदलते होंगे, दिन में नहीं बदलते? पचास, पच्चीस, दस, बहुत हो गया किसी त्योहार शादी ब्याह में भी गए ना माँ, दो चार पांच से अधिक नहीं बदलते। पर कभी ये जीवन में निर्णय कर लिया कि मैं पचास से अधिक ड्रेस दिन भर में नहीं बदलूंगा। मैं जीवन भर की बात नहीं कर रहा हूं, दिन भर की भी तो बात करो कि हम पचास से ज्यादा नहीं बदलेंगे। नहीं, विचार ही नहीं किया, हम क्यों छोड़े? यही तो धीरे धीरे अपने दिमाग से कीड़े को नीचे उतारना है। मां पांच दिन में अधिकतम, अधिकतम दस मान लो, तो पचास का संकल्प, पचास का नियम कर लो ना, पचास से ज्यादा दिन भर में हम कपड़े नहीं बदलेंगे। आप लोग कितने बदलते? दो सौ, पाँच सौ, सौ, दो सौ तो बहुत बड़ी बात है। एक आध दो पहन लिए, बाहर जाने के अलग, घर के अलग, रात में सोने के अलग, भोजन के अलग, पार्टी के अलग, सब प्रकार से भी गणित लगा लो तो पाँच दस से ज्यादा नहीं बदलते। पर कभी संकल्प करके मेम साहब पा-, पापों से बचने का विचार किया कि हम दिन में हाँ पचास बार बदलेंगे, दिन में हम दस ही बार बदलेंगे? नहीं, मैं इसलिए कह रहा हूँ, माना कि कभी भविष्य में आपको लगा भी तो नियम ना टूटे, इतना ही नियम ले लो, दस ही का, पचास ही का ले लो ना, पचास किलो से ज्यादा हम सोना नहीं रखेंगे माँ, है डर लगता है मिल गया तो, कहीं लॉटरी मिल गई तो नहीं मिलेगी, ये पुण्य नहीं है तो पाटदी कुछ भी मिलने वाला नहीं है। परिग्रह की सीमा कर लो, नरकों की सीमा कर लो, नहीं तो फिर जितना वजन अधिक है उतने नीचे नीचे के नरकों में जाना होगा। तुम अपनी सीमा करते जाओगे माँ, उतने उतने नीचे नरकों के दरवाजे बंद होते जाएंगे, अन्यथा फिर सातवें नरक के अलावा कोई पर्याय नहीं बचेगा, नहीं बचेगा, नहीं बचेगा। भले ही वर्तमान में सातवें नरक में नहीं जा पा रहे हैं उत्तम सेनन के अभाव में, पर आज नहीं गए, पापों का आश्रय बंध नहीं छूटा, उसकी निर्जरा नहीं हुई, तो क्या उसे भोगना नहीं पड़ेगा? पड़ेगा, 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 पड़ेगा। इसलिए बचो, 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 हेतु को पहचानो, हेतु को पहचानो। मैं ये कर रहा हूं, क्यों कर रहा हूं? सबको, सबको, सबको शमशान जाना है, कौन नहीं जाएगा? किसकी मृत्यु नहीं होगी? हाथ खड़ा करो। क्यों? किसकी मृत्यु नहीं होगी? लिप्टन, बुरी लग रही क्या मेरी मृत्यु की बात? भाई जो आया है उसे जाना ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, पर कौन सा ऐसा जीव इस लोक में, इस विदिशा में, इस नगर में यहाँ बैठा है कि जिसकी मृत्यु होगी ही नहीं, जो सेटिंग करके आया है यम से?
हाँ, किसी से भी सेटिंग होती है आजकल प्रेमचंद जी, सबसे कर लेना सेटिंग, सबसे कर लेना सेटिंग, किसी से सबसे रिश्वत दे देना, पर आयु कर्म से साथ कोई रिश्वत कोई सेटिंग नहीं चलती, नहीं चलती, नहीं चलती। शमशान बना के रखा है हमने घरों को, अपने परिवारों को, हमने अपने समाज को, देव शास्त्र गुरु के मंदिर आयतनों को भी मात्र परिग्रह जोड़ने के पीछे, मात्र परिग्रह जोड़ने के पीछे ऐसे नैतिक अनैतिक पता ही नहीं है कि हम करा क्या रहे हैं। मात्र और मात्र धन दौलत कमाने के लिए जीव क्या कुछ नहीं कर लेता। बहुत स्थानों पे पर्युषण मनाए गए, बहुत स्थानों पे पर्युषण मनाए गए, मात्र धन दौलत इकट्ठा करने के लिए ऐसे ऐसे खेल और ऐसे ऐसे कार्य किए गए जिसे सीधे सीधे आगम के परिभाषा में, आगम के परिप्रेक्ष्य में वह जुआ सट्टा कहा जाता है। खेले होंगे ना माताओं? बहुत सारी तो माता इसीलिए शाम को जाती है सांस्कृतिक कार्यक्रम में, वे टिकट में छेद करने मिल जाएंगी, मेरी लाइन पूरी हो जाएगी, बाकी आप समझदार हैं, कहने की आवश्यकता नहीं है। हाँ, कई चांदी की माला के लिए, कई स्टील की टंकी के लिए, कई फ्रिज के लिए मरे जाते हैं। ये परिग्रह का परिग्रह नंदी ध्यान नहीं है क्या? खेलने वालों को भी समझना चाहिए, अध्यक्ष जी खिलाने वालों को भी समझना चाहिए। मैं तो देखो आगम की बात कहूँगा, किसी को बुरा लगे तो मैं क्षमा भी मांग लूं, पर परम सत्य तो यही है, परम सत्य तो यही है, परम सत्य तो यही है। ये परिग्रहानंदी रौद्र ध्यान चल रहा है, मेरी जीत हो जाए तो ये हार जाए, मेरी लाइन बन जाए, मेरी लाइन बन जाए, मेरी लाइन बन जाए। अपनी लाइन बनाने के चक्कर में हम नरकों की तो लाइन नहीं बना रहे, ये विचार करो। और सच्चे देव शास्त्र गुरु के सानिध्य में, सन्निधि में ऐसा कार्य कर रहे हैं तो फिर तो निरत्ति निकाचित जैसे कार्यों को ही प्राप्त हो रहे, कर्मों को प्राप्त हो रहे। कभी इतना विचार ही नहीं किया महाराज। हम तो एंटरटेनमेंट करने के हिसाब से करते हैं, मनोरंजन के हिसाब से करते हैं, पर मनोरंजन के हिसाब से आत्मा की विराधना क्यों करते हैं?